वेल्कम टो मैं चैनल गाइज आप लोग देख रहे हैं गेमिंग विद एजडी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा तो आज हम खेलने वाले हैं आयम फिच गेम का पार्ट नाइन मतलब की हमारा जो तीसरी मचली है उसका फाइनल लेवल तो चलिए गेम को स्टार्ट करते हैं और गेम को स्टार्ट करने से पहरे प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि आप लोग वीडियो देख रहे हैं लेकिन बहुत सारे लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं अच्छा तो हम इस बॉक्स के अंदर हैं और यहां से हमारा गेम जो है स्टार्ट होता है तो पिछले वीडियो में आप लोगों ने देखा था कि मेरे वज़े से एक आदमी का एक्सिडेंट हो गया था तो वो शायद मुझे यहां पर ले आया है और वो जो आदमी था वो और कोई नहीं वो कोई आदमी था जिसके बाकेट में से हम लोग भागे थे अच्छा तो यह एक आइस का टुकड़ा है जिसके अंदर हमें और शायद से उस बॉक्स के अंदर हार्ट भी था मैंने देखा था और यह रहा हमारा पहला चेक पॉइंट यहां से रास्ता है शायद और यह तो बंद है अड़े अड़े पीघल रहा है तो हमें समल कर रहना होगा क्योंकि यह आइस क्यूब कभी भी पीघल सकता है तो यहां पर हमें एक रास्ता मिल चुका है तो चले चलते हैं अड़े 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 जिस तरह से यह नीचे जाड़ा है मुझे अड़े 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 दूबारा से यह पीघल गया अड़े और वह देखो वह रहा हमारा नेक्स्ट इक पॉइंट इसका साइज खोड़ा बहुत तो छोटा हो गया है और यहां से एक रास्ता है इस टनल में से जिस तरह से यह जाड़ा है मुझे लगता है कि यह तूट जाएगा अड़े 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 वाफ़े और यह हम किसी टेबल के उपर आगी रहे हैं दियान से जाना होगा यहां से तो पहले अच्छा तो नीचे कारपेट था इसलिए हम बच गए मैंने सोचा थे कि पहले चेयर के उपर गिर कर फिर नीचे आएंगे लेकिन जैसे दैसे आ गए और वो देखिए हमारा चेकपइंट कवैं रुर्ण वहां धिर कि आएंट वहां टो ना रहा है अवाल कर दूप जाते हैं अरे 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 वो शायद मुझे पकड़ लेगा तो हमें उससे बचके रहना होगा इससे नहीं शायद करें वाद में करते है शायद उससे बाद में आएगा तो चलिया ही इधर चलते हैं और यहां पर एक ब्रेड है इसे कलेक करते हैं तो वो हमें ढूंड रहा है बहुत साब्दानी के साथ यहां से जाना होगा हमें और यह रहा हमारा चेक पॉइंट इस तरब तो सीरिया है चलिए नीचे जलते हैं अरे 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 बाप इस तब कुछ गिर गया और यहां पर मैं आटक गया हूँ अरे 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 तो गाइस दो बारा से हम दे चेक रूप आगे कैना आटक गया था तो हमने दो बारा से से रिस्पॉन कर लिया तो बारा कि इस बार ध्यान से जाओंगा अधे तो बारा से किर गया सब कुछ लेकिन कोई बात नहीं इस बार हमें रास्ता मिल चुका है और वह देखिये सामने हमारा चेक पॉइंट ढिख रहा है मुझे किस तरफ जाना होगा वो मुझे ठीक से मालूम नहीं तो चलिए आगे बढ़ कर देखते हैं फड़ी वो फिर से आ गया पागल डॉक्टर यहांपर कुछ देर क्यूप कर रहता हूँ वो देखियो दुबारा से आ रहा है अडेज़ज़ज़ज़ज़ज़ यहांडेज़ज़ज़ज़ज़ आ गया वो आ गया सायद उसने नहीं देखा मुझे अदे जाना भाई अदे दूबरा से आगया अरे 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 तो हम मर गए यहां पर इस बार बहुत ध्यान से जाना होगा लेकिन एक बात तो है उससे मुझसे क्या काम हो सकता है अरे वो देखा दूबरा जा गया अरे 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 तो हम जैसे दैसे बच गए अरे कैसा पागल डॉक्टर है तो जाना सर्जरी कर ले मेरे पीछे क्यों भाग रहा है तो गाइज यह रहा एक और ब्रेड़ और अएज़ दढसे अरे दिए तो दो दो वो देखो यहाँ पैड़ छुप जाते है वो देखो सर्ज बताओ तो मुझे डर लग रहा है उसते अरे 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 वो अभी भी यहाँ पड़े है सर्जीर challenges साम सेफे बरहए इंफे विख रवाँ सबस्कीन सबस्दारीजिंदे सुआ सबस्तकर केवर्ण o पीछे वजीब आदमी है तो गाइज इस बार हमें भागना होगा क्योंकि वो मेरे पीछे ही है तो इस तरह पे कडोड है और यह रहा हमारा नेक्स चेकपॉइंट तेजी के साथ हम आ गए और वो साथ से मेरे पीछे ही है तो देखिये तो आप और वो से चारी है तो इस उप जाते हैं शायद चला गया कैसे धून रहा है देखो उसके आवास से मुझे डर लग रहा है तो इस तरफ से तो हम नहीं जा सकते शायद सामने कोई रास्ता होगा अरे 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 यहाँ पर धूप था इसलिए आइस पीगल रहा है और वो देखो वारा है वारा है पीछे ही है अरे तूट गया तो गाइस दो बार हम रिस्पोन होके आगे इस बार ध्यान से जाओंगा और इस बार हमने दूसरी रास्ता चुना है क्योंकि उस साइड धूप था और यहाँ पर भी धूप है लेकिन उस साइड पर गाइस पीगल रहा था और वहाँ पर एक ब्रेड है सामने और यहाँ पीगल रहा यह इस है और वह हमरे पीचे ही है और यहां हम आगे तो फाइनली गाइज हम आगे और अब लगता है कि वह पागल डॉक्टर मेरे पीछे नहीं है तो यहां से नीचे चलते हैं और सामने ही मुझे एक टैनल मिल गया था और हम तेजी के साथ नीचे जा रहे हैं अरे तो यह रहा हमारा नेक्स चेक पॉइंट और आइज भी टूट चुका है और हमें सामने पानी मिल गया है अरे अरे फस गया यहां पर और सामने यहां पर ब्लड है तो इसे शायद गिराना होगा अरे हम ब्लड के अंदर आगे और यहां पर भी एक स्टेंड है तो चलिए इसे भी गिराते हैं और यह हमने गिरा दिया अरे और नीचे पूरा ब्लड ही ब्लड हो गया यहां पर भी है अच्छा तो हमें इस घर को ब्लड से भरना होगा क्या क्या करवा रहा है यह गेम और यह शायद एबी ग्रूप का ब्लड है कितना ब्लड वेस्ट हो गया आज यहां पर भी है शायद हाँ यह रहा तो हमें साड़े पैकेट को यहां पर लीक करना होगा ताकि सारे ब्लड यहां पर भर जाए पूरी घर पर यहां पर भी है शायद ब्लड का पाउच इसे सायद पाउच ही कहते हैं पता नहीं मुझे ठीक से तो आप लोग कमेंट्स में बता ना कि इसे क्या कहते हैं पैकेट या फिर पाउच कुछ तो कहते हैं होगे तो चले यहां पर एक पैकेट रह गया है तो हमने पूरे घर को ब्लड से भर दिया है पूरे रूम को और वहां पर एक रेड कपरा दिख रहा है मुझे इसका मतलब है कि मुझे दर्वाजा को खोलना होगा मैंने शायद अच्छा तो इससे लीक नहीं किया था इसलिए वहां पर नहीं पहुच बारा था तो ये भी हो गया तो हमें इस दूर की लॉक को खोलना होगा और ये हमने खोल दिया है इस तरह अब तो हम नहीं जा सकते तो वो रहा हमारा नेक्स चेक पॉइंट वह पर एक बोड लगा था जो हमें इस और आने को बोल रहा है कैसा अजीब सा जगा है मुझे तो डर लग रहा है इस रूम पर क्या कुछ है तो यहां पर भी एक कपड़ा है चलिए इसे भी खोल देते हैं अड़े यह भी बलड है आज तो हमने पूरी बिल्डिंग को ही बलड से भर दिया यहां पर साइड कुछ होगा नहीं खाली है अब किधर जाना होगा वो तुम मुझे मालूम नहीं अड़े यहां पर एक कंकाल है कंकाल ब्लाड में स्वीम कर रहा है यहां पर शायद कुछ है चलिए देखते हैं इसके पहले इस साइड एक पर भूम कर देख लेते हैं अड़े मैं राउंड राउंड चक्कर काट रहा हूं दोबारा से शायत है इसकी जगह पर आ गया था मुझे कुछ समझ नहीं आरा कि अब क्या करना होगा अजया करना है मुझे कुछ ओू है यह प्लाव कोई तो रास्ता मिज़ जाए यहाँ पर एक बटन है हड़ी यह लिफ्ट का बटन है तो हम लिफ्ट के अंदर आ गए और यह किरा हमारा नेक्स टिक पॉइंट हड़ी यहाँ पर तो फ्लैट हो गया अंदर हम फाइनली होस्पिजल से बहार आ गए हम जब बहार आ रहे थे ना तो मुझे वह आदमी दिखा जिसका एक्सिडेंट हुआ था यहाँ पर तो रास्ता नहीं है तो इससे क्या तोड़ना होगा यहाँ से तो नहीं जा सकते यहाँ से भी रास्ता नहीं है यहाँ पर भी कुछ नहीं है अच्छा तो इससे हमें तोड़ना होगा एंड यह हम पाइप के अंदर आ गए और यह बहुत दी लंबा पाइप है और फाइनली हम इस लेबल को पार कर चुके हैं तो आज का वीडियो यही तक था अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा एंड जाद से जाद से शेयर कीजिए सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर बिंती करता हूं कि अगर मेरा चैनल का कॉंटेंट आप लोगों का अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कीजिए जरूर और इसी के साथ हम लोगोंने तीनों मस्दियों को एक कर दिया है अब तर्फ एक मस्दी रह गया है जो कि है हमारा फ्लाइंग फिश तो यह लोग उसे ढून रहा है याद कर रहा है उसे तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग उसे भी यहां पर लाएंगे तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई